Hello guys, first of all welcome to our channel D H D home. तो दोस्तों एक बार फिर से हम एक 12 फीट चौड़े और तिरपन फीट लंबे घर के नक्शे का डिज़ाइन लेकर आए हैं। आशा करता हूं दोस्तों 12 फीट चौड़े मकान का जो आप जितना ज़्यादा देखना चाहते हैं हम उतने ही आपके लिए डिज़ाइन लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों इस बार जो डिज़ाइन होने वाला है वो सिर्फ और सिर्फ ग्राउंड फ्लोर की डिटेल ही इसमें तैयार की गई है। और दोस्तों इसके ऊपर के फ्लोर नहीं बनाए गए हैं क्योंकि जिनकी रिक्वायरमेंट थी वो सिर्फ ग्राउंड फ्लोर की रिक्वायरमेंट थी जिन्होंने ये घर का डिज़ाइन तैयार किया है। फर्स्ट फ्लोर पे सिर्फ आप सिर्फ आपको ये वेंटिलेशन के लिए खुला ओपन डक्ट है जो कि ऊपर और नीचे से लेकर ऊपर तक ओपन रहेगा, जो कि वेंटिलेशन का काम करेगा। और बाकी ये स्टेयर आपको देखने को मिल जाती है। अब सारा का सारा डिज़ाइन इसमें शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको उसे ग्राउंड फ्लोर सारा का सारा समझ में आ जाए। तो दोस्तों इससे पहले हम वहाँ पे बढ़े, हम आपको एक चीज़ बताना चाहते हैं। इस घर में जितनी भी सारी वॉल यूज़ की गई हैं वो सारी की सारी चार इंच की वॉल यूज़ की गई है, जिसमें आपको एक इंच का प्लास्टर यूज़ होता है। बारह फीट की चौड़ाई में आपको अंदर ही अंदर लगभग लगभग आपको आपको ग्यारह फीट चार इंच की स्पेस मिल जाती है चौड़ाई में। बाकी दोस्तों आपको बारह फीट का प्लॉट है तो दोनों तरफ की जो वॉल होगी वो आप अपनी मर्ज़ी से अगर नौ इंची वॉल रखना चाहते हैं तो उसी हिसाब से अपना साइज़ भी अंदर ही साइज़ से कम कर सकते हैं। हूँ जैसा ही आपकी ग्राउंड फ्लोर में एंट्री होती है सबसे पहले आपको लगभग लगभग साढ़े छः फीट का एक चौड़ा गेट मिल जाता है, जिसमें आपको दोनों तरफ थंबे पिलर लगे हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे ऊपर वॉल होने वाली नहीं है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे वॉल का सपोर्ट पूरा का पूरी वॉल का सपोर्ट नहीं होने के कारण ये पिलर आप ऊपर तक ही हाइट रखेंगे ताकि आपको छत को अच्छे खासा सपोर्ट मिल सके। आगे की तरफ छज्जा निकाला हुआ है जो कि फर्स्ट फ्लोर पे जब आप ऊपर की तरफ घर का डिज़ाइन बनाएंगे तो जो आपके लिए काम आएगा। और दोस्तों अंदर ही ये सात फीट की जगह है। जी हाँ दोस्तों, इस वॉल से उस वॉल के बीच की जो जगह है वो सात फीट की जगह है, जिसमें आपको पार्किंग के लिए मतलब बाइक की पार्किंग के लिए और छोटे मोटे और सामान के लिए मतलब घर में एक इस फ्रंट में ही एक थोड़ा ओपन स्पेस मिल जाता है। और दोस्तों जैसे आप आगे की तरफ बढ़ते हैं तो आपका एंट्री गेस्ट एरिया में होती है। जी हाँ दोस्तों, ये गेस्ट रूम के जो साइज़ है बारह फीट चौड़ा और बारह फीट लंबा। दोस्तों लंबाई में तो इसके अंदर ही अंदर जगह बारह फीट की है, लेकिन चौड़ाई में जब प्लॉट की चौड़ाई में दोनों तरफ की वॉल इसमें इंक्लूड होंगी, मतलब बारह फीट में दोनों तरफ की वॉल इंक्लूड होने वाली है। ये काफ़ी खूबसूरत सा डिज़ाइन इसमें बनता है। जब आपका गेस्ट रूम में आपके दोनों तरफ सोफ़ा वगैरह लगाने के बाद ये काफ़ी कमरा आकर्षक बन जाता है। और दोस्तों सारी अच्छी खासी स्पेस होने की वजह से इसमें किसी भी तरह की आपको कंजस्टेड फील होने वाला नहीं है। उसके बाद जैसे आप आगे की तरफ बढ़ते हैं तो आपको मिलता है एक आठ फीट लंबा और छः फीट चौड़ा किचन। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी खूबसूरत किचन है। और दोस्तों इसकी वेंटिलेशन के लिए यहाँ मतलब एक विंडो लगाई हुई है तो ताकि आपको छत में ही ऊपर इसका वेंटिलेशन हो जाएगा। और दोस्तों किचन में किसी भी तरह की आपको घुटन होने वाली नहीं है, जो कि काफ़ी खूबसूरत सा दिखता है। और छः फीट की चौड़ाई में ये लेने के बाद अंदर ही अंदर छः फीट की चौड़ाई है, लेकिन इसमें दोनों तरफ की जो वॉल है चार से चार इंच की वो इसके साथ ही मतलब प्लस में होंगी इसकी चौड़ाई और लंबाई में। और दोस्तों चार इंच की वॉल और चार इंच की वॉल दोनों के माइनस होने के बाद अंदर की जो जगह बचती है वो लगभग लगभग पाँच फीट कुछ इंच की बच जाती है। उसके बाद जैसे आगे की तरफ बढ़ते हैं तो एक तरफ आपको स्टेयर मिल जाता है। स्टेयर की जो चौड़ाई है वो है लगभग दोस्तों तीन फीट। जी हाँ दोस्तों, तीन फीट चौड़ी स्टेयर है जो कि एक टर्न होते हुए ऊपर की तरफ जाती है। और इसके नीचे हमने बाथरूम बनाया है। बाथरूम की चौड़ाई हमने लगभग लगभग अंदर ही अंदर दोस्तों साढ़े चार फीट रखी है, जिसमें आपको काफ़ी खूबसूरत सा बाथरूम मिल जाता है। बाथरूम की वेंटिलेशन और कमरे की वेंटिलेशन को रखने के लिए मतलब ध्यान रखने के लिए हमने एक डक्ट खुला छोड़ा है जो कि आपने फर्स्ट फ्लोर पर देखा था, जो कि ओपन ऊपर तक ओपन रहेगा और किसी भी तरह की यहाँ पे घुटन होने वाली नहीं है। मतलब बाथरूम की जो भी हीट होगी आप इस वेंटिलेशन से होते हुए आप ऊपर की तरफ चली जाएगी। उसके बाद जब बात करते हैं कमरे की, इस कमरे का साइज़ है दस फीट लंबा और बारह फीट चौड़ा दोस्तों। और दोस्तों मैं एक बात बताना चाहता हूँ, जितने भी साइज़ मैंने लंबाई में बताए हैं वो सारे के सारे अंदर ही अंदर जगह है उसका साइज़ बताया है। उसके अलावा आपकी जो वॉल का साइज़ है वो चार चार इंच की वॉल हर जगह यूज़ की गई है, जो कि उसमें से अलग मतलब एक्स्ट्रा में ही वॉल ली जाएंगी। तो दोस्तों इसी हिसाब से ही आप अपने घर को ग्राउंड फ्लोर को अच्छे तरह से तरीके से तैयार कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये डिज़ाइन आपको पसंद आया है और किसी भी तरह की कोई कमी लगे तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप कमेंट बॉक्स है, वहाँ पे आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं कि आपको क्या कमी लगी है। और दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारी कॉन्टैक्ट detail मिलने वाली है, जहाँ से आप हमें कॉन्टैक्ट करके अपने लिए घर का डिज़ाइन तैयार करवा सकते हैं। इसके लिए बड़े ही नॉमिनल चार्ज हैं, हम इतने ज़्यादा चार्ज नहीं करते ताकि आपको पैसे देने में कोई दिक्कत हो। घर बनवाने के लिए हमसे बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। एक बार ये वीडियो देखने के लिए आपका फिर से एक बार बहुत बहुत धन्यवाद और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना प्लीज़ न जाएं।